ओम श्री वेंकटेशाय नमः। मैं professor S V S S Narayana Raju YouTube channel में आप सबका मैं स्वागत करता हूँ। प्रमुख रामभक्त एवं राष्ट्र कवि श्री मैथिलीशरण गुप्त जी द्वारा विरचित आधुनिक hindi महाकाव्य साकेत के नवम सर्ग से संबंधित और एक पद की व्याख्या आज मैं अभी करने जा रहा हूँ। यहाँ देखिए उर्मिला की सहृदयता किस प्रकार है। उर्मिला का पति है वनवास में है, परदेश में है, वह स्वयं प्रेषित पति का है। वह अपनी सखी से नगर की सभी प्रेषित पतिकाओं को बुलाने का आदेश देती हुई कहती है कि देखिए, प्रेषित पतिकाएँ हो जितनी भी सखी उन्हें निमन्त्रण दे आ, समदुःखिनी मिले तो दुख बांटे जा, प्रणयपुरस्सर ले आ। देखिए सबसे पहले कठिन शब्दार्थ देखेंगे। प्रेषित पतिका अर्थात काव्य में वह नायिका जिसका पति परदेश चला गया हो। यहाँ तो उर्मिला के पति तो वनवास के लिए गए हैं। प्रणयपुरस्सर प्रेम पूर्वक अर्थात प्रेम के साथ, समदुखिनी समान दुख वाली। देखिए यहाँ विरहणी प्रेषित पतिका विरहणी विरह विह्व विरह विह्वल उर्मिला अपनी सखी से कह रही है कि हे सखी, नगर में जितनी भी ऐसी स्त्रियां मिलें जिनके पति परदेश चले गए हो, उन्हें तू मेरी ओर से यहाँ आने का निमंत्रण देकर आओ। मैं सोचती हूँ कि समान दुख भोगने वाली स्त्रियां से स्त्रियों से मेरी भेंट होगी तो हम सभी का दुख कुछ कम होगा। तो तुरंत यथाशीघ्र जा और प्रेम पूर्वक उन्हें अपने साथ यहाँ ले आओ। इस पद की विशेषताएं देखेंगे। ये पंक्तियाँ उर्मिला की व्यापक सहृदयता के लिए एक सप्रमाण है, क्योंकि जो जिस दुख से पीड़ित होता है वही उस दुख से पीड़ितों की व्यथा जानता है। उर्मिला स्वयं विरह व्यथा से पीड़ित हैं, अतः वो जानती है कि विरह वेदना कितनी असहनीय है। घायल की गति घायल जान सकता है, ऐसे कहते हैं। <clears throat> यहाँ प्रेषित पतिकाएं प्रणयपुरस्सर में अनुप्रास अलंकार है। इस पद में भी वियोग श्रृंगार रस प्रधान है। इस पद में संस्कृत तत्सम प्रधान सरल मधुर सुबोध कड़ी बोली भाषा का प्रयोग किया गया है। प्रेषित पतिकाएँ हो जितनी भी सखी उन्हें निमन्त्रण दे आ, समदुःखिनी मिले तो दुख बांटे जो प्रणयपुरस्सर ले आ। बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम।